नमस्कार आप सभी का नॉलिज पॉइंट में बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम आपको 11 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, बिहार पुलिस, दरों का समेत, SSE जैसे अने प्रतियोगी परिक्षाव में काम आएंगे ये सवाल इतिहास, बिहार श्पेशल, विज्ञान, करेंट अफेर्स और भूगोल से रहेंगे तो आईए देखते हैं आप कितने सवालों का जवाब सही सही देपाते हैं सवाल नमबर एक, तुगलक श्वासन के दोरां दर्भंगा का नाम क्या था? और इसका सही जवाब है, A. तुगलक पूर सवाल नमबर दो, प्रसेद हरिहर नाथ मंदिर बिहार में किस जगह पर इस्थित है? A. सासाराम, B. गया, C. सोनपूर, D. पतना और इसका सही जवाब है, C. सोनपूर, सवाल नमबर तीन, बुद्ध ने अपना पहला उदेश निमलेखित में किस स्थान पर दिया था? A. लुंबनी, B. सारनाथ, C. पार्टली पुत्र, D. वैशाली और इसका सही जवाब है, B. सारनाथ, सवाल नमबर चार, किस विदेश यात्री ने सबसे पहले भारत का दौरा किया? A. हुएन सांग, B. इत सिंग, C. मेगा स्थनीज, D. फाहियान और इसका सही जवाब है, C. मेगा स्थनीज, सवाल नमबर पाच, सिंदो सब्यता का बंदरगा, इन में से कौन था? A. काली बंगन, B. रोपड, C. मोहन जोदारो, D. लोथल और इसका सही जवाब है, ओप्सन नमबर D. लोथल सवाल नमबर साथ, एट्स बिमारी किसके कारण होती है? A. हिलमंथ, B. कबक, C. बैक्टिरिया, D. वाइरस और इसका सही जवाब है, D. वाइरस सवाल नमबर आठ, प्रकाश का रंग किससे निर्धारित होता है? A. आयाम, B. तरंग दैर्ग, C. तिवरता, D. वेग और इसका सही जवाब है, B. तरंग दैर्ग सवाल नमबर नौ, किस कंपनी ने भारत में फ्यूचर इंजिनियर प्रोग्राम लाँच किया है? A. गूगल, B. एमजन, C. माइक्रोसॉफ्ट, D. फेस्बुक सवाल नमबर दस, किस सार्वजोनिक छेतर के बैंक ने 6S अभियान नाम से एक अभियान शुरू किया है? A. भारती स्टीट बैंक, B. पंजाब नैशनल बैंक, D. केनरा बैंक, D. बैंक ओप बरोदा और इसका सही जवाब है, B. पंजाब नैशनल बैंक, सवाल नमर 11, भारत और फ्रिलंका को अलग करने बाला जल डमरू मद्ध क्या कहलाता है? A. मलक्का जलसंधी, B. डोवर जलसंधी, C. पाक जलसंधी, D. हारमुज जलसंधी और इसका सही जवाब है, C. पाक जलसंधी आरे पिछले सेट में जिन दर्शोकों ने सबसे ज़ाता सही जवाब दिये हैं, उनका नाम है आप सभी का बहुत बहुत दिन वाद, साथ ही हमारे इस सेट में आप कितने सवालों के जवाब दे सके हैं, आप हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं सबसे ज़्यादा सही जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिस करेंगे तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार